हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ यासमीन शहनास गिलो पारस छाबरा का शो मुझसे शादी करोगे मैं आई दिन कई ट्विस्ट अन टर्न्स दर्शकों को देखने को मिलते हैं लेकिन बावजूद इसके ये शो लोगों को इंप्रेस नहीं कर पा रहा है हाली में शो में चार नए कंटेसंस की वाइल कार्ड के तौर पर धमाकेदार एंट्री होई थी जिसमें दो हसेन आउट, टीवी अक्टरेस आचल और डांसर शिवानी जाने पारस के लिए एंट्री मारी है तो वही दो हैंसम हंक तहरान, बक्षी और शहजादा ने शहनाज गिल के लिए इंट्री ली है शो में इनके आने के बाद मस्ती एंटर्टेन्मेंट के साथ साथ खुब हंगामा देखने को मिला लेकिन वाइल कार्ड के तोर पर आये शहजादा के एक विवादित बयान से हंगामा मच गया दरसल शहजादा ने शहनाज को एक मैनरलिस लड़की बता दिया बता दे शहजादा ने ऐसा इसलिए बोला क्योंकि शहनाज ने उन्हें कह दिया था इसलिए उन्होंने अपनी एक सोचल मीडिया पोस्ट पर शहनाज को मैनरलिस लड़की बता दिया है फिर क्या था जैसे ही शहजादा ने शहनाज को मैनरलिस लड़की कहा वैसे ही वो ट्विटर पर ट्रोल होना शुरू हो गए जहां शहनाज किल के फैंस ने शहजादा को सोशल मीडिया पर जम कर ट्रोल किया कोई उन्हें नलना बता रहा है तो कोई उन पर सवालों की बोच्छार कर रहा है एक यूजर तो शहजादा से काफी परिशान हो गया वो लिखता है आपने शो में बस दो दिन बिताए हैं और आप चाहते हैं कि शहनाज आपके साथ connect करने लगे ये कैसे हो सकता है आप जानते हैं कि शहनाज के दिल में पहले से कोई और है आप मेकर्स की वज़े से शहनाज को इंप्रेस नहीं कर पाए तो उसका गुस्सा आप शहनाज पर निकाल रहे हो ये ठीक बात नहीं है वही दूसरे यूजर ने लिखा शहजादा इस अच्छ अ मैनरलेस बोई I have ever seen in my life He doesn't know how to talk about a girl, how to respect a girl By saying this about शहनाज, he has proved himself to be the same human being just like पारस छाबरा, shame on you तो वही कुछ लोगो ने शहजादा को सही बताते में लिखा शहजादा is absolutely right बट इस fandom is more pathetic and blind बट I am happy at least some people like शहजादा has guts to say truth शहनाज गल is most बत्तमीज girl and most fake also as she used to act cute in Big Boss वही ये एक ने लिखा Well done, शहजादा Well, तो दोस्तों जहाँ एक तरफ शहनाज के फैंस शहजादा को ट्रोल कर रहे हैं तो कुछ यूजर्स उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं वही शो का एक रोमो काफी वारल हो रहा है जिसमें चार लड़कों को एक साथ एविक्ट कर दिया जाएगा अब खबरे हैं कि मुझसे शादी करोगे शो 27 मार्च को ओफएर होने वाला है वैसे शहजादा के इस बयान पर आपकी क्या रहा है हमें कमेंट करके जरूर बतायां और टीवी से चुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ